आज है 10 जुलाई और आज का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर लेकर आया हूँ। आज का PDF नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और लास्ट में दो क्विज करूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस स्वदेशी मिसाइल की मारक क्षमता 290 किलोमीटर से बढ़ाकर 500 किलोमीटर कर दी गई है? तो ब्रह्मोस मिसाइल की मारक क्षमता 290 किलोमीटर से बढ़ाकर 500 किलोमीटर कर दी गई है। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में कुछ खास चीज़ें बता रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। जल, थल और वायु से लक्ष्य को निशाना बनाया जा सकता है ब्रह्मोस मिसाइल द्वारा और इसकी कुल लंबाई लगभग 8.4 मीटर है और इसका वजन 2500 से 3000 किलोग्राम तक होता है और ये अपने साथ 200 से 300 किलोग्राम तक परमाणु हथियार ले जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश की सरकार ने हाल ही में सरकारी कार्यालयों में नकाब पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो हाल ही में ट्यूनीशिया की सरकार ने सरकारी कार्यालयों में नकाब यानी बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है। कुछ दिन पहले ही श्रीलंका, कैमरून और अल्जीरिया भी इस तरह के कदम उठा चुके हैं। ट्यूनीशिया एक अफ्रीकी देश है। यहाँ पे ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, सिर्फ सरकारी कार्यालयों में ही नकाब पर प्रतिबंध लगाया गया है, न कि पूरे देश में। ठीक है, ट्यूनीशिया की कैपिटल है ट्यूनिस। यहाँ के प्रेसिडेंट हैं बेजी सैद एसेब्सी, प्राइम मिनिस्टर हैं यूसुफ चाहद। यहाँ की संसद का नाम है नेशनल असेंबली, मुद्रा का नाम है दिनार। नेक्स्ट है, हाल ही में किस नदी में पहली बार लुप्त प्राय गंगा नदी डॉल्फिन पाई गई है? महानंदा नदी में। बिहार में एक जिला है किशनगंज, तो किशनगंज में महानंदा नदी में गंगा नदी डॉल्फिन पाई गई है और इस तरह की 14 डॉल्फिन पाई गई है इस नदी में। महानंदा नदी जो है ये गंगा नदी की सहायक नदी है। तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के खोजकर्ताओं ने इस डॉल्फिन की खोज की है। ठीक है, इस डॉल्फिन के अन्य नाम भी हैं जैसे कि ब्लाइंड डॉल्फिन, गंगा ससु, साइड स्विमिंग डॉल्फिन तथा दक्षिण एशियाई नदी डॉल्फिन। नेक्स्ट है, वैज्ञानिक एजेंसियों द्वारा जारी नए आंकड़ों के अनुसार ग्लोबल वार्मिंग के कारण किस महाद्वीप के आसपास की बर्फ तेजी से पिघल रही है? तो अंटार्कटिका के आसपास की जो भी बर्फ है वो तेजी से पिघल रही है ग्लोबल वार्मिंग के कारण। अंटार्कटिका एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका के बाद पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है अंटार्कटिका। साउथ पोल यानी दक्षिणी ध्रुव जो है वो अंटार्कटिका में ही है। एक चीज़ और बता दूं, अंटार्कटिका का अंठानवे प्रतिशत भाग जो है वो बर्फ से ही ढका हुआ है और ये बर्फ की मोटाई लगभग 1.6 किलोमीटर है।
किस देश की वृक्षारोपण मियावाकी पद्धति के तर्ज पर तेलंगाना सरकार ने तेलंगाना को हरिता हरम योजना की शुरुआत की है? तो जापान की ये पद्धति है मियावाकी पद्धति, इसी के तर्ज पर तेलंगाना सरकार ने तेलंगाना को हरिता हरम योजना की शुरुआत की है। इसका मुख्य उद्देश्य है शहरी क्षेत्रों में वृक्षारोपण को बढ़ावा देना। और ये पद्धति जो है मियावाकी पद्धति, इस पद्धति से कम समय में बहुत तेजी से जंगलों को घने जंगलों में परिवर्तित किया जा सकता है। और मियावाकी पद्धति के प्रणेता कौन है? वो जापान के हैं। कौन? अकीरा मियावाकी। जापान उत्तर है, इसके बारे में जान लेते हैं। जापान की कैपिटल है टोक्यो। 2020 में ओलंपिक खेलों का आयोजन टोक्यो में ही किया जाएगा। और हाल ही में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन जापान का एक शहर है ओसाका, तो ओसाका में किया गया था। जापान के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं शिंजो आबे। अच्छा, जापान के वर्तमान में सम्राट कौन है? तो सम्राट हैं नारुहितो, जो कि कुछ दिन पहले ही नए सम्राट बने हैं। नारुहितो इनका नाम है। जापान की संसद का नाम है डाइट और मुद्रा का नाम है येन। यहाँ पे हम लोग तेलंगाना के बारे में बात किए हैं, इस स्टेट के बारे में जान लीजिए। तेलंगाना की सीमा भारत के चार राज्यों को छूती है, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। गठन हुआ था दो जून 2014 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से बारहवें नंबर पे और जनसंख्या की दृष्टि से भी बारहवें नंबर पे है। साक्षरता दर है छियासठ दशमलव चार छः प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ पचासी। मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। यहाँ के राज्यपाल हैं ई एस एल नरसिम्हा, ये आंध्र प्रदेश के भी राज्यपाल हैं। लोकसभा सीट सत्रह, राज्यसभा सीट सात, विधानसभा सीट एक सौ उन्नीस। यहाँ पर विधान परिषद भी है जिसकी सीट की संख्या चालीस है। जिलों की संख्या इकतीस है। राघवेंद्र सिंह चौहान ये तेलंगाना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं। तेलंगाना का राजकीय पशु है हिरन, राजकीय पक्षी है नीलकंठ, इसे इंडियन रोलर कहा जाता है। राजकीय वृक्ष है जम्मी चेट्टू और राजकीय फूल है तंगेडी पूवु। पेरिनी शिवा टंडवम या पेरिनी थंडवम यहाँ का लोक नृत्य है। Mahavir Harina Vanasthali national park, Amrabad tiger reserve, Kawal tiger reserve तथा मृगवानी नेशनल पार्क सभी तेलंगाना में है। नागार्जुन सागर डैम, श्रीसाइलम डैम तथा कोयल सागर डैम कृष्णा नदी पर है। निजाम सागर डैम मंजीरा नदी पर है। मनेर डैम मनेर नदी पर है। श्रीपद सागर डैम ये गोदावरी नदी पर है। डैम बोले तो बांध। किस राज्य की सरकार ने आर्थिक संकट से जूझ रहे राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को हर माह दस हजार रुपये देने का फैसला किया है?
तो ओडिशा की सरकार ने आर्थिक संकट से जूझ रहे राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को हर माह दस हजार रुपये देने का फैसला किया है। ध्यान में रखिएगा, सभी को नहीं, सभी पद्म पुरस्कार विजेताओं को नहीं, सिर्फ उन्हें दस हजार रुपये प्रति माह दिया जाएगा जो कि आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं और जिन्हें कोई भी पद्म पुरस्कार मिला हो। उत्तर है ओडिशा। इसके बारे में जान लेते हैं। चार राज्यों से इसकी सीमा टच करती है, वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश। गठन हुआ था एक अप्रैल 1936 को। क्षेत्रफल की दृष्टि से नौवें नंबर पे, जनसंख्या की दृष्टि से ग्यारहवें नंबर पे है। साक्षरता दर है बहत्तर दशमलव आठ सात प्रतिशत, लिंगानुपात है नौ सौ उनासी। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, गवर्नर है गणेशी लाल। कैपिटल भुवनेश्वर, लोकसभा सीट इक्कीस, राज्यसभा सीट दस, विधानसभा सीट एक सौ सैंतालीस, जिलों की संख्या तीस है। कल्पेश सत्येंद्र झावेरी यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। राजकीय पशु है सांभर हिरन, राजकीय पक्षी है नीलकंठ, राजकीय वृक्ष है बरगद, अश्वत्था के नाम से भी जाना जाता है। राजकीय फूल है अशोक। लोक नृत्य है ओडिसी, गोटीपुआ, महरी, मयूर तथा घुमुरा। एसएससी टेन प्लस टू लेवल का एग्जाम चल रहा है, उसके एक शिफ्ट में हाल ही में गोटीपुआ लोक नृत्य के बारे में पूछा था कि किस राज्य का लोक नृत्य है। ठीक है, तो इसी तरह से मैं जब भी स्टेट के बारे में बेसिक चीज़ें बताता हूं तो आप ध्यान से सुनिएगा, अक्सर यहाँ से एग्जाम्स में रिपीट होते रहते हैं। Bhitarkanika national park, Simlipal national park, Balukhand Konark wildlife sanctuary, Chilika wildlife sanctuary, Gahirmatha national park, Kotagarh wildlife sanctuary, Nandankanan wildlife sanctuary तथा लखारी वैले वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सभी ओडिशा में है। हीराकुंड डैम महानदी पर है, मंदिरा डैम शंख नदी पर है, रेंगाली डैम ब्राह्मणी नदी पर है। अगला क्वेश्चन है, नासा किस ग्रह के सबसे बड़े चंद्रमा यानी उपग्रह टाइटन पर ड्रैगन फ्लाई नाम का एक ड्रोन भेजने की घोषणा की है? तो किस ग्रह का ये उपग्रह है टाइटन? शनि ग्रह का उपग्रह है टाइटन, और ये बहुत बड़ा उपग्रह है। ये बुध ग्रह जो है उससे बड़ा उपग्रह है टाइटन। ठीक है, तो हाल ही में नासा ने इस पर अपना ड्रैगन फ्लाई नामक एक ड्रोन भेजने की घोषणा की है। 2026 में प्रक्षेपित करेगा, जो कि 2034 तक यह ड्रोन इस उपग्रह पर पहुंच जाएगा और इस पे कुल लागत अनुमानित है पचासी करोड़ डॉलर। शनि ग्रह आंसर है, इसके बारे में बेसिक चीज़ें जान लेते हैं। जैसे कि शनि ग्रह जो है सूर्य से छठे नंबर पे है और सौर मंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है और दूसरा सबसे बड़ा ग्रह शनि है। अमोनिया क्रिस्टल की वजह से हल्का पीला दिखता है शनि ग्रह। ठीक है, इसे गैस दानव के रूप में भी जाना जाता है शनि ग्रह को।
यहाँ पे हम लोग नासा का भी बात किए, इसके बारे में जानिए। नासा का फुल फॉर्म होता है national aeronautics and space administration. स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। हेडक्वार्टर वाशिंगटन अमेरिका में है। वर्तमान में इसके प्रमुख है जिम ब्रिडेनस्टाइन। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने देश में पहली बार इंटरनेट उपयोगकर्ताओं के लिए डिजिटल साक्षरता पहल की घोषणा की है? तो रिलायंस जियो ने, ऑप्शन डी सही उत्तर है। रिलायंस जियो ने फेसबुक के साथ मिलकर इंटरनेट उपयोगकर्ताओं के लिए डिजिटल साक्षरता पहल की घोषणा की है। किस कंपनी के साथ मिलकर इस पहल की शुरुआत की है, ध्यान में रखिएगा, फेसबुक के साथ मिलकर। रिलायंस जियो जो है रिलायंस ग्रुप का एक भाग है। रिलायंस जियो की स्थापना 2007 में की गई थी, लेकिन जियो इंटरनेट वाला जो सिम है इसे 2016 में लॉन्च किया गया था। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में रिलायंस जियो के चेयरमैन हैं मुकेश अंबानी, सीईओ हैं संजय मशरूवाला, निदेशक हैं आकाश अंबानी तथा ईशा अंबानी। और रिलायंस ग्रुप जो है इसकी स्थापना 1973 में की गई थी और इसके संस्थापक थे धीरू भाई अंबानी। और रिलायंस ग्रुप के वर्तमान में चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं मुकेश अंबानी। अगला क्वेश्चन है, बीसीसीआई ने किस पूर्व भारतीय कप्तान को बेंगलुरु स्थित राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो राहुल द्रविड़ को बेंगलुरु स्थित राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का प्रमुख नियुक्त किया गया है। राहुल द्रविड़ को द वॉल के नाम से भी जाना जाता है और वर्तमान में ये अंडर 19 क्रिकेट के कोच भी हैं राहुल द्रविड़। बीसीसीआई का बात की इसके बारे में जान लीजिए। फुल फॉर्म होता है board of control for cricket in India. स्थापना 1928 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं श्याम किशोर सिंह, उपाध्यक्ष हैं जे एल शिंदे, सीईओ हैं राहुल जौहरी और सचिव हैं कलिका यादव। हाल ही में किस देश ने फुटबॉल टूर्नामेंट कॉनकाकैफ गोल्ड कप 2019 जीता है? मेक्सिको ने जीता है। किसको हराकर? मेक्सिको ने अमेरिका को हराकर कॉनकाकैफ गोल्ड कप 2019 जीता है। ये एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, ठीक है। और कॉनकाकैफ जो है नॉर्थ अमेरिका, मध्य अमेरिका तथा कैरेबियाई क्षेत्र का एक इंटरनेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप है और इसका ये पंद्रहवां संस्करण था जिसे जीता है मेक्सिको ने। और मेक्सिको ने इसी के साथ आठवीं बार यह टूर्नामेंट अपने नाम किया है, ठीक है। मेक्सिको आंसर है, इसके बारे में जानिए। कैपिटल मेक्सिको सिटी है। यहाँ के प्रेसिडेंट है आंद्रेज मैनुअल लोपेज ओब्राडोर। यहाँ की संसद का नाम है नेशनल कांग्रेस, मुद्रा का नाम है पेसो। भारत का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो भारत का पहला हाथी पुनर्वास केंद्र स्थापित किया जाएगा कोट्टूर में। कोट्टूर एक जिला है, किस राज्य का जिला है? केरल का एक जिला है, ठीक है। यहीं पर हाथी पुनर्वास केंद्र स्थापित किया जाएगा। इस केंद्र में हाथी संग्रहालय, हॉस्पिटल, महावत प्रशिक्षण केंद्र तथा एक शमशान होगा।
हाल ही में किस देश में भारत की सहायता से निर्मित 2400 घरों वाला प्रथम आदर्श ग्राम का उद्घाटन किया गया है? श्रीलंका में हाल ही में श्रीलंका का प्रथम आदर्श ग्राम का उद्घाटन किया गया है। 2400 घरों वाला यह आदर्श ग्राम है, ठीक है, और इस ग्राम का निर्माण किया गया है भारत के सहयोग से। भारत ने इसके लिए 17.5 यानी साढ़े सत्रह मिलियन अमेरिकी डॉलर राशि सहायता राशि दिया था श्रीलंका को। उत्तर है श्रीलंका। इसके बारे में जान लेते हैं। भारत और श्रीलंका के बीच में एक जल डमरू मध्य है, उसका नाम क्या है? पाक जल डमरू मध्य, ठीक है। श्रीलंका की कैपिटल है जयवर्धनेपुरा कोट्टे, प्रेसिडेंट है मैत्रीपाला सिरिसेना, प्राइम मिनिस्टर हैं रानिल विक्रमासिंघे, संसद का नाम है पार्लियामेंट और मुद्रा का नाम है श्रीलंकन रूपी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्रालय ने एक कॉफी टेबल पुस्तक 50 years of partnership for change का विमोचन किया है? कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने इस पुस्तक का हाल ही में विमोचन किया है। संयुक्त राष्ट्र के विश्व खाद्य कार्यक्रम के साथ साझेदारी के 50 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में इस पुस्तक का विमोचन किया गया है। इस पुस्तक का नाम ध्यान में रखिए, 50 years of partnership for change, और इसे विमोचन किया है कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने। ऑप्शन में जितने भी मंत्रालय दिख रहे हैं सभी के मंत्रियों का नाम जान लीजिए। वर्तमान में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, मानव संसाधन विकास मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक, गृह मंत्री हैं अमित शाह, सड़क एवं परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए लास्ट वीडियो का आंसर बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन था, 7 जुलाई को संपन्न Hyderabad sailing week national ranking multi class championship 2019 के किस संस्करण का आयोजन किया गया था? सभी लोगों ने आंसर सही दिया था, ये 34वां संस्करण था। दूसरा क्वेश्चन था, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार वित्त वर्ष 2019-20 में भारत की विकास दर कितनी रहेगी? इस क्वेश्चन का आंसर कुछ लोगों ने गलत दिया था। सही उत्तर था ऑप्शन सी, 7.3% रहेगी भारत की जीडीपी दर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के अनुसार। अब आज का क्विज करता हूं जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट में लिखना है। पहला क्वेश्चन है, रीबुक की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी है? दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित शहरों में से कौन सा शहर राजस्थान में सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में लिख दीजिए और जो लोग पहली बार हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसे ही डेली करंट अफेयर का वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहेगा।